हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले कि हमारे सारे वीडियोस को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा, विशेष रूप से adjective पार्ट वन और पार्ट टू को आप सबों ने ज़रूर से देखा होगा। तो आज हमारा ये adjective का थर्ड लेक्चर है। Adjective के पार्ट थर्ड में हम लोग क्या कुछ पढ़ेंगे, आज का हमारा ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आइए सबसे पहले हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव adjective, डेमोन्स्ट्रेटिव adjective, फिर उसके बाद पॉसेसिव adjective, पॉसेसिव adjective से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनकी चर्चा हम लोग करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे रिलेटिवली, कॉम्परेटिवली, रैदर देन, इनके साथ किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रेफर, इनफ, इनफ का प्लेस कहाँ होता है, किस तरीके से adjective के साथ उसका यूज होता है, और फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे all other, any other, no other, और इसके अलावा भी बहुत सारे रूल्स एंड कॉन्सेप्ट हम लोग आज के इस वीडियो सेशन में पढ़ने वाले हैं। तो इन सभी कारणों से आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो को बिल्कुल भी कहीं भी स्किप न करें, ठीक है। अब हम आपको बताते चले कि इसके पहले adjective के पार्ट टू में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। Adjective पार्ट टू में हम लोगों ने सुपरलेटिव डिग्री को पढ़ा था, सुपरलेटिव डिग्री के उन सारे रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को पढ़ा था जिस पर बेस्ड आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने आपको बताया था कि कॉम्परेटिव के पहले किसी आर्टिकल का यूज़ नहीं होता है, लेकिन कुछ एक कंडीशंस में कॉम्परेटिव के पहले आर्टिकल द का यूज होता है। फिर उसके बाद हमने आपको डबल कॉम्परेटिव पढ़ाया था। फिर उसके बाद हम लोगों ने adjective ऑफ नंबर पढ़ा था। फिर उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा था, तो हम लोगों ने पढ़ा था little, few, many, much, further, farther, as, as, so as, ठीक है, फिर सम और एनी। इन सभी की चर्चा हम लोगों ने पिछले क्लास में करी थी और डिटेल में उनको सीखने के बाद, उनके रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद, उन सभी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन और फिर कुछ मॉडल क्वेश्चन को हम लोगों ने साथ-साथ प्रैक्टिस किया था, ठीक है। तो आइए आज के इस क्लास को बिना किसी डिले के हम लोग जल्दी से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। तो हमारा ये जो वीडियो सेशन चल रहा है ये बिल्कुल निःशुल्क है और इसी तरीके का वीडियो सेशन सभी सब्जेक्ट का हमारे यूट्यूब चैनल पे आपको अवेलेबल है, ठीक है। इसको देखने के लिए आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में चले जाएं, वहाँ पे SSC वाले विंग में जाएंगे, SSC वाले विंग में जाएंगे, आपको SSC के सारे सब्जेक्ट के, अर्थात SSC में जो भी सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके, जीएस, इन सभी सब्जेक्ट के इंक्लूडिंग करंट अफेयर्स, इन सभी के आपको फ्री वीडियोज़ अवेलेबल होंगे। और हम लोग मंडे टू फ्राइडे आपको जो भी पढ़ाते हैं इन सभी का पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराते ही हैं। पीडीएफ के साथ साथ इन सभी मंडे टू फ्राइडे के क्लास के रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर बेस्ड प्रैक्टिस शीट भी हम आपको संडे के संडे अवेलेबल कराते हैं। पीडीएफ और ये जो हमारा प्रैक्टिस शीट है, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है हमारे वेबसाइट पे।
और हमारे ऐप पे, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यूट्यूब पे गिवन है, ठीक है। आप अपना डाउट हमारे डाउट कम्युनिटी में जाके पूछ सकते हैं और हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ के पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आप सबों के लिए एक इम्पॉर्टेंट नोटिस है। क्या नोटिस है? एक मार्च से फ्रॉम फर्स्ट ऑफ मार्च हमारा ये जो वीडियो सेशन है, हमारा ये जो वीडियो सेशन है अभी दो टाइम में चलता है। दो टाइम कौन कौन सा भाई? तो दो टाइम स्लॉट है, एक बारह बजे दोपहर का और दूसरा होता है शाम के पाँच बजे का। एक मार्च से अब ये तीन टाइम स्लॉट में चलेगा। ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आपका सीजीएल का जो पेपर है वो अप्रैल में है, ठीक है। तो उसको ध्यान में रखते हुए सिलेबस को कवर कराने के लिए हम लोगों ने ये डिसीजन लिया है, ठीक है। तो अब आपको वीडियो तीन टाइम स्लॉट में दिखाई पड़ेगा। पहला बारह बजे, दूसरा दो ढाई बजे का होगा और तीसरा होगा पाँच बजे का, ठीक है। तो इन तीन स्लाइन, इन तीन टाइम स्लॉट में आपको हमारे वीडियो सेशन मिलेंगे। इंग्लिश का वीडियो अभी तक वीक में आपको दो दिन अवेलेबल होता है। अब एक मार्च से ये वीक में फाइव डेज अवेलेबल होगा, from Monday to Friday, from Monday to Friday एक ही टाइम स्लॉट होगा शाम के पाँच बजे। तो मंडे टू फ्राइडे में प्रत्येक दिन आपको शाम के पाँच बजे इंग्लिश के लेक्चर मिलेंगे, ठीक है। तो बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचते रहें, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव से। तो सबसे पहले हम आपको समझाते चले डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है क्या। डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन और डेमोन्स्ट्रेटिव adjective दोनों एक ही होता है, दोनों के यूज में फर्क है, जिसकी चर्चा हमने आपके साथ करी थी प्रोनाउन टॉपिक पढ़ते पढ़ाते समय। प्रोनाउन में जब हम लोग डिस्ट्रीब्यूटिव पढ़ रहे थे तब हमने आपको बताया था, क्या बताए थे भाई? तो हमने आपको बताया था कि देखिए यदि हम लोग लिखते हैं this is, this is a boy, this is a pen, ठीक है। और यदि हम लोग लिखते हैं this boy is tall, this boy is tall, देखिए यहाँ पे इन दोनों सेंटेंसेस में दिस का यूज किया गया, ये डे-, ये डेमोन्स्ट्रेटिव है, ठीक है। अब देखिए इसमें हो क्या रहा है, तो इसमें क्या हो रहा है भाई, तो इसके बाद ये वर्ब दिखाई दे रहा है, इसके बाद ये नाउन दिखाई दे रहा है। तो adjective का प्लेस हमने आपको बताया था, adjective कहाँ पे आता है, तो adjective आता है जनरली नाउन के पहले, ठीक है। और इसको हम लोग कौन सा यूज करते हैं, तो इसी को हम लोग कहते हैं अट्रीब्यूटिव यूज ऑफ adjective, या इसी को हम लोग कहते हैं अट्रीब्यूटिव adjective, ठीक है। चलिए तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा adjective, ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा adjective, और ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा प्रोनाउन, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग और इसके आगे की और कई चीज़ों को हम लोग सीखने का प्रयास करें। तो डिस्ट्रीब्यूटिव और डेमोन्स्ट्रेटिव, सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे थे डेमोन्स्ट्रेटिव। तो डेमोन्स्ट्रेटिव बस चार ही होते हैं। कितने होते हैं? केवल और केवल चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं भाई? तो ये this, that, these and those, this, that, these and those, this, that, these और दोज, बस केवल ये चार ही होते हैं। अब इनके बारे में हम लोग बचपन से जानते भी हैं, हम लोगों ने प्रोनाउन में भी पढ़ा था। ये दोनों कैसे होते हैं, तो ये दोनों होते हैं सिंगुलर। कैसे होते हैं? ये दोनों होते हैं सिंगुलर। और ये दोनों कैसे होते हैं, तो ये दोनों होते हैं प्लूरल।
ये दोनों कैसे होते हैं, तो ये दोनों होते हैं प्लूरल, ठीक है। अब देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, तो इनका कॉन्सेप्ट है कि ये जो दिस और दैट है, ये जो दिस और दैट है, इनके बाद यदि कोई भी नाउन या प्रोनाउन आए, कोई भी नाउन या प्रोनाउन आए और इसके बाद यदि यहाँ पे कोई वर्ब आए तो ये दोनों का दोनों कैसा लिखा जाएगा, ये सब का सब लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा लिखा जाएगा, सब का सब लिखा जाएगा सिंगुलर। ये बात आपको समझ में आ रही है। चलिए अब दीज और दोज की चर्चा कर लें। दीज और दोज के बारे में भी कुछ ऐसा ही है, ये दीज और ये दोज. अब देखिए जो दीज और दोज है ये दोनों कैसा होता है, प्लूरल होता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे कोई भी नाउन या प्रोनाउन आए और इसके बाद यदि यहाँ पे कोई वर्ब आए तो ये सब के सब कैसे रहेंगे, ये सब के सब लिखे जाएंगे प्लूरल, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब आपके एग्जाम में एरर कहाँ पूछा जाता है, आइए हम लोग इसको समझते चलें। इसको समझने के लिए हम लोग चलते हैं स्लाइड में और एक क्वेश्चन का यूज करते हैं। क्वेश्चन की मदद से हम लोग इनके कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पे किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, हम एक एग्जाम्पल ले रहे हैं यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में ये these stories are, ठीक है। तो या तो इस वर्ब के सेक्शन में एरर पूछा जाएगा या इस नाउन के सेक्शन में एरर पूछा जाएगा, या यदि ये दोनों प्लूरल लिखा गया होगा तो इसमें एरर पूछा जाएगा, ठीक है। बस ये तीन ही सेक्शन होता है जिसमें एरर आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, चाहे वो सीजीएल का पेपर हो या वो CHSL का पेपर हो, ठीक है, या सीपीओ हो, स्टेनोग्राफर हो, एमटीएस हो, सभी एग्जाम में SSC के किसी भी एग्जाम में यदि इस पॉइंट से क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बस ये तीन ही सेक्शन बनते हैं। क्या क्या सेक्शन है भाई, अब यहाँ आप ध्यान दीजिए, यदि यहाँ पे दिस लिखा हो, यहाँ पे वर्ब सिंगुलर हो, तो इसको हमें क्या करना होगा, सिंगुलर करना होगा। और यदि यहाँ जो नाउन यूज किया गया है, जो वर्ब यूज किया गया है, दोनों यदि प्लूरल हो तो यहाँ पे जो आप adjective यूज करेंगे, जो डेमोन्स्ट्रेटिव यूज करेंगे, इसको रखना होगा सिंगुलर। और यदि ये दोनों प्लूरल रहेगा तो इसको भी बनाना होगा प्लूरल। और यदि इन तीनों की ट्यूनिंग सही हो तो उस सेंटेंस में यहाँ तक के पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं बनता, उसके आगे टेंस में एरर हो सकता है, ठीक है। बात समझ में आई। और किसी भी दूसरे प्रेपोजिशन के सेक्शन में, एडवर्ब के सेक्शन में वहाँ पे एरर हो सकता है, यहाँ तक वाले एरर, यहाँ तक वाले पार्ट में कहीं कोई एरर क्रिएट नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए तो अब इसके आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से, और अब हम लोग इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। चलिए तो आते हैं ऊपर से हम लोग। सबसे पहले यहाँ देखें those plural gorgeous, gorgeous क्या है, adjective है, ठीक है, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। मार्बल ये कैसा है, प्लूरल है। अब आप ये देखिए ये प्लूरल है, इसके बाद कोई नाउन या प्रोनाउन है तो कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा। इसके आगे कोई वर्ब अवेलेबल है क्या, नहीं है। यदि इसके आगे कोई वर्ब अवेलेबल नहीं है तो इसका आंसर क्या बनेगा, तो हमारा इसका आंसर बनेगा नो एरर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़े, those trousers, फिर देखिए ये those, those के बाद ट्राउजर, ट्राउजर कैसा होता है, प्लूरल होता है। वर्ब कैसा रहता है, प्लूरल, तो ये भी पार्ट करेक्ट, ये भी करेक्ट, ये भी करेक्ट। सेंटेंस का आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा नो एरर, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, एट that is, ये देखिए दैट, दैट कैसा है? सिंगुलर, इसलिए एज कैसा है? सिंगुलर, एज नहीं होता है, एज क्या है? उम्र, ठीक है। Feeling unpopular is difficult to handle, इसमें भी कोई एरर नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना? फिर से नो एरर। चलते हैं सेकंड लास्ट क्वेश्चन में, दीज स्टोरीज आर, यहाँ तक के पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है, ठीक है, तो आगे फिर कहीं कोई एरर हो भी नहीं सकता। सेंटेंस का आंसर क्या बना? आंसर बनेगा नो एरर। नेक्स्ट आगे चले, दैट ह्यूज फेरोसस, ये देखिए ह्यूज adjective, फेरोसस adjective, ये दैट कैसा होता है? सिंगुलर, इसके बाद आने वाला नाउन और वर्ब सब का सब कैसा लिखा जाता है? सब लिखा जाता है सिंगुलर, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ देखिए ये लायन क्या था? नाउन, और ये क्या है? वर्ब, सबका सब कैसा है? ये भी सिंगुलर, ये पार्ट करेक्ट है। और ये देखिए लुक में एस ई एस लगा हुआ है, तो हम लोगों ने पहले से ये पढ़ रखा है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगा के उसको बनाते हैं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, और वर्ब का फिफ्थ फॉर्म कैसा होता है? सिंगुलर होता है। नाउन में एस ई एस ऐड करके हम लोग उसको बनाते हैं सिंगुलर से प्लूरल, वर्ब में एस ई एस ऐड करके उसको बनाते हैं प्लूरल से सिंगुलर। बात समझ में आई? तो ये वर्ब भी कैसा है? सिंगुलर। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या बना? आंसर बन गया हमारा नो एरर, ठीक है, क्लियर है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कुछ और क्वेश्चन को हम लोग देखने का यहाँ प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए दोज हु फॉलो, ये देखिए अब इसका एक कॉन्सेप्ट हम सबको पढ़ना है। क्या कॉन्सेप्ट है भाई, इसको समझने के लिए आइए हम लोग चलते हैं बोर्ड की तरफ। देखिए एक कॉन्सेप्ट है, क्या कॉन्सेप्ट है? कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड हो, कोई भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड हो, या यहाँ पे आपको दैट लिखा हुआ दिखाई पड़े, इसके ठीक पहले यहाँ पे कोई नाउन या कोई प्रोनाउन अवेलेबल हो, कोई भी नाउन या प्रोनाउन अवेलेबल हो, और इसके ठीक बाद यहाँ पे कोई वर्ब अवेलेबल हो, तो ये जो वर्ब होता है ये इसके अकॉर्डिंग एग्री करता है। अर्थात ये यदि प्लूरल होगा कैसा होगा, ये यदि प्लूरल होगा तो ये वर्ब भी लिखा जाएगा प्लूरल, ठीक है। और ये यदि सिंगुलर होगा, ये कैसा होगा, ये यदि सिंगुलर होगा then the verb will be singular. बात समझ में आ रही है? इन दोनों की ऐसी ट्यूनिंग होती है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? इसी डब्ल्यू एच वर्ड को या दैट को, इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन। क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन, जिसकी चर्चा हमने आपके साथ बहुत डिटेल में करी थी। कहाँ पे? रिलेटिव प्रोनाउन पढ़ते समय, ठीक है, प्रोनाउन के फिफ्थ पार्ट में। आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब देखिए इसको क्लीन करें हम लोग, चले अपने स्लाइड की तरफ। अब आ जाइए यहाँ पे, यहाँ पे आते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए, ये देखिए ये क्या है, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड, ये दोज कैसा प्लूरल, ये देखिए वर्ब कैसा है प्लूरल, ठीक है, बात समझ में आई। तो इन दोनों के ट्यूनिंग यहाँ पे ठीक है, अर्थात यहाँ तक के पार्ट में कहीं कोई एरर नहीं है। अब ये देखिए इज लाइकली एंजॉइंग, लाइकली नहीं लाइक होगा यहाँ पे, लाइक एंजॉइंग, ठीक है। अब इसमें देखिए अलग अलग सेंटेंस का पार्ट आपको गिवन है, अर्थात यहाँ पे आपको ये बताना है कि ये जो चारों ऑप्शन गिवन है इनमें से वो कौन सा, इस सेंटेंस का वो कौन सा पार्ट है जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है। तो आंसर क्या बनेगा, ये वाला। क्यों बनेगा, इज लाइकली जो है, लाइकली का एल वाई हम लोग यहाँ से हटा देंगे, लाइकली का एल वाई हटा देंगे, बन जाएगा लाइक, ठीक है। तो लाइक होगा हमारा करेक्ट आंसर।
अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं आगे, कुछ और क्वेश्चन को देखने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, डिस्ट्रीब्यूटिव। जैसा कि अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा, क्या पढ़े अभी अभी हम लोग, तो अभी अभी हम लोग पढ़ रहे थे डेमोन्स्ट्रेटिव। और याद कीजिए डेमोन्स्ट्रेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव इन दोनों को हम लोगों ने प्रोनाउन में भी पढ़ा था। डेमोन्स्ट्रेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव इन दोनों को हम लोगों ने प्रोनाउन में भी पढ़ा था, ठीक है। अब देखिए वहाँ जो प्रोनाउन में आप डिस्ट्रीब्यूटिव और डेमोन्स्ट्रेटिव पढ़े थे वही यहाँ भी है। अब ये जो डिस्ट्रीब्यूटिव हैं ये भी केवल चार होते हैं। कितने होते हैं? ये भी केवल और केवल चार होते हैं। कौन कौन से होते हैं भाई? तो ईच, एवरी, ईदर और neither. Each, sorry, each, every, either और नाइदर। ईच, एवरी, आइदर और नाइदर, ठीक है। बस केवल और केवल ये चार ही होते हैं, पांचवा कोई होता नहीं है। अब सीखिए, इसमें सीखने की बात क्या है। इसमें हम जब आपको प्रोनाउन पढ़ा रहे थे तब भी हमने आपको बताया था कि ये चारों के चारों होते हैं सिंगुलर, इनके बाद कोई नाउन या प्रोनाउन आए तो वो भी रहेगा सिंगुलर, उसके बाद कोई वर्ब आए तो वो भी रहेगा सिंगुलर, और उसके बाद अगर कोई पॉसेसिव adjective आए तो वो भी लिखा जाएगा सिंगुलर, ठीक है। बात समझ में आई। इसके बाद हमने आपको ये भी बताया था कि यदि इसके बाद आने वाले नाउन को, यदि इसके बाद एक से ज़्यादा नाउन आए, उन सबों को यदि आपस में एंड से कनेक्ट किया जाए, एंड का यूज करके जोड़ दिया जाए, या किसी और कंजक्शन का यूज़ करके, किसी कॉमा का यूज़ करके उसको आपस में जोड़ने का काम किया जाए, फिर भी चूंकि वो इनके बाद आएंगे तो उन सभी को रखेंगे हम लोग सिंगुलर, और उसके बाद वर्ब और पॉसेसिव adjective इन तीनों को हम लोग रखते हैं सिंगुलर। तो इसके साथ इन्हीं तीनों सेक्शन में एरर पूछे जाते हैं, चौथा कोई सेक्शन नहीं है जिसमें एरर आपसे पूछा जाए। कैसे? जैसे देखिए हम एक एग्जांपल लेते हैं, every man and woman, every man and woman, every man and woman know it, ठीक है, know it for, for their best. अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या-क्या एरर पूछा जा सकता है, किस तरीके से आपको इंटेंगल किया जाता है, किस तरीके से आपको फंसाने का प्रयास किया जाता है। सबसे पहले ये एवरी, एवरी क्या है भाई, तो डिस्ट्रीब्यूटिव है। डिस्ट्रीब्यूटिव के बाद देखिए मैन क्या है, नाउन है, वो मैन क्या है, नाउन है, और इन दोनों नाउन को कंजक्शन एंड का यूज करके जोड़ दिया गया। तो हम में से कई लोगों को ये कन्फ्यूजन होता है कि यदि ये दोनों सिंगुलर थे, दोनों को आपस में एंड का यूज करके जोड़ दिया गया तो अब तो ये हो गए प्लूरल, और फिर इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वर्ब यूज किया गया है ये वर्ब कैसा होना चाहिए, तो इसको होना चाहिए था प्लूरल, बट ऐसा कभी भी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? Due to presence of distributive, due to presence of distributive. अब यहाँ पे नो में हम लोगों को क्या करना होगा, एस लगाना होगा। तो देखिए ध्यान दीजिए कहाँ कहाँ पर एरर पूछा जाता है इस वर्ब के सेक्शन में।
और फिर ये देखिए, ये देयर क्या है, ये है पॉसेसिव adjective. इस पॉसेसिव adjective को हमें किसमें कन्वर्ट करना होगा, इसको हमें कन्वर्ट करना होगा हिज या हर में। किसमें, हिज या हर में। तो ये हिज और हर दोनों ही करेक्ट है, आप किसी में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, बट प्रेफर करना है आपको हिज को। किसको प्रेफर करना है, हिज को। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब देखिए इसमें एरर और कहाँ कहाँ कैसे कैसे पूछा जाता है, इसको हम लोग थोड़ा और डिटेल में समझते चलें। देखिए ये जो नाउन का सेक्शन है, ये जो नाउन का सेक्शन है, एक एरर यहाँ पे बनता है, ये वर्ब का सेक्शन है यहाँ पे बनता है दूसरा एरर, और तीसरा एरर यहाँ पे बनता है। तीसरा एरर इस पॉसेसिव adjective के जगह पे बनता है। और किसी भी डिस्ट्रीब्यूटिव यानी कि ईच एवरी आइदर नाइदर के बाद इन तीनों में से किसी भी प्लेस पे, अर्थात इनके बाद आने वाले नाउन वर्ब और पॉसेसिव adjective, इन तीनों ही सेक्शन में कहीं कोई गलती नहीं हो तो सेंटेंस का आंसर बनेगा नो एरर। ठीक है, बात समझ में आई। यहाँ पे टेंस अलग अलग हो सकता है, तो हम यहाँ पे टेंस नहीं पढ़ रहे हैं, टेंस हम लोगों ने पहले से पढ़ रखा है, तो टेंस के अकॉर्डिंग हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि कब कौन सा टेंस आएगा। ठीक है, चलिए तो अब चलते हैं इसके आगे, हम लोग बोर्ड को क्लीन करते हैं और चलते हैं हम लोग अपने स्लाइड की तरफ। फटाफट यहाँ पे हम लोग कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। सबसे पहले यहाँ से हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, any one of them can participate in the competition. ये देखिए एनी वन, तो ये देखिए वन ऑफ है, वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन या प्रोनाउन कैसा होता है, प्लूरल, तो ये पार्ट तो प्लूरल है। क्यों प्लूरल है भाई देम, क्योंकि देम किस फैमिली का मेंबर है, दे फैमिली का, they, their, theirs and them. ठीक है, तो दे कैसा होता है, प्लूरल। उसका आ, तो दे फैमिली का प्रत्येक मेंबर कैसा होगा, प्लूरल। ठीक है, तो ये कैसा है, प्लूरल, तो ये हो गया plural, but the verb will be singular. अब ये देखिए ये कौन सा वर्ब है, तो ये है मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब। तो कोई भी मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब हो उसको सब्जेक्ट के सिंगुलर और प्लूरल होने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि किसी भी मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब का प्रयोग हम लोग किसी भी नंबर और पर्सन के साथ कर सकते हैं, इसमें कहीं कोई एरर नहीं बनता। ठीक है, चलिए आगे बढ़े हम लोग। ईच ऑर्गेनाइजेशन, ये देखिए ईच आ गया, ईच के साथ ऑर्गेनाइजेशन, ये नाउन है, कैसा है, सिंगुलर है, तो ये पार्ट तो करेक्ट हो गया। फिर देखिए ये फिर से मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, तो ये पार्ट भी करेक्ट हो गया। फिर क्या चेक करना था, पॉसेसिव adjective, देखिए यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, देयर, देयर को किसमें कन्वर्ट कर दे, इट्स में। इट्स में क्यों कन्वर्ट करेंगे भाई, हिज हर में क्यों नहीं कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन नॉन लिविंग होता है। हिज और हर का यूज हम लोग करते हैं लिविंग के लिए, किसके लिए, लिविंग के लिए। ठीक है, लेकिन नॉन लिविंग के लिए किसका यूज करते हैं, इट्स का यूज करते हैं। नेक्स्ट एवरी वन, देखिए यहाँ पे एवरी में वन अटैच है, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एवरी वन आ गया, इसके साथ देखिए यहाँ पे वर्ब कैसा है, प्लूरल है, कैसा बना दें इसको, सिंगुलर बना दीजिए। एवरी टाउन, ये देखिए एवरी के बाद नाउन आया, सिंगुलर है, और अब इसके साथ वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर, तो हैव को क्या कर, कर दें, हैज में कन्वर्ट कर दें। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, फटाफट चलते हैं आगे, कुछ और पूछे गए क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने का यहाँ पे प्रयास करते हैं। The sharpness of our life comes when we bring more and more awareness to dash moment. To कैसा मोमेंट होगा, रेयर मोमेंट होगा नहीं, ईच वन मोमेंट होगा नहीं, नन मोमेंट होगा नहीं, एक ही आंसर है ईच मोमेंट, यानी इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। Citizen of India must know about our country's history, struggle, culture and other important things. ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे जरा देखिए हम लोगों का आंसर क्या होना चाहिए। नो होगा नहीं, ए नहीं होगा नहीं। मतलब इस क्वेश्चन के कहने का मतलब यह है कि भारत के प्रत्येक नागरिक को जानना चाहिए कि उसके कंट्री का इतिहास क्या है, अर्थात भारत का इतिहास क्या है, भारत का स्ट्रगल क्या रहा है, कल्चर कैसा रहा है, और भी दूसरे जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको भी जानना चाहिए। तो प्रत्येक नागरिक, इसके लिए हम लोग ईच सिटीजन का नहीं बल्कि क्या यूज़ करेंगे, एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, ये option number C every. Next यहाँ से आगे बढ़ते हैं। Practically every part of the coconut tree is used by man. इस बात को आप ठीक से समझिए। हमको आपको नारियल मिलता है, नारियल का पानी भी हम लोग पी लेते हैं, ठीक है। नारियल के अंदर जो उसका वाइट वाला पार्ट होता है कच्चा नारियल में, जिसका पानी हम लोग पीते हैं, हम लोग उसको भी खा लेते हैं, ठीक है। नारियल यदि ड्राई हो जाए तो सूखा जो नारियल होता है उसको भी खा लेते हैं, ठीक है। नारियल का जो छिलका होता है उसका भी यूज़ कर लेते हैं। तो करीब करीब नारियल के हर पार्ट का, नारियल के पौधे का हर पार्ट का यूज इंसान के द्वारा कर लिया जाता है। तो ये ठीक ही लिखा है एवरी पार्ट। इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं है। इसका आंसर क्या बनेगा, इसका आंसर बनेगा नो इंप्रूवमेंट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते, ईच चाइल्ड वॉज गिवन। देखिए ईच के बाद चाइल्ड कैसा है, सिंगुलर, सिंगुलर, वर्ब कैसा है, सिंगुलर, ये दोनों पार्ट करेक्ट है। इसके आगे देखिए कोई भी पॉसेसिव adjective नहीं लगा हुआ है, तो हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा नो एरर। अगले में चलते हैं, एवरी स्टूडेंट हु है। अब ये देखिए, ये यहाँ पे देखिए फिर से मिल गया आपको हु। अब एवरी स्टूडेंट है, स्टूडेंट कैसा है, सिंगुलर, तो ये वर्ब कैसा लेगा, सिंगुलर, तो यहाँ पे हैव की जगह क्या यूज करेंगे, हैज का यूज करेंगे, ठीक है, बात समझ में आई। आगे बढ़ के जरा देख लें हम लोग, graduated from our university has studied English, ठीक है, बाकी सब सही है, क्योंकि ये जो वर्ब आया है ये वर्ब किसके लिए आया है, इसी स्टूडेंट के लिए आया है, ठीक है, बात समझ में आई। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब आगे हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे रिलेटिवली प्लस पॉजिटिव डिग्री। इसी की चर्चा अभी अभी क्लास को स्टार्ट करने के पहले हमने आपके साथ किया था कि आज के क्लास में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। तो आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे रिलेटिवली कॉम्परेटिवली, ये हमने आपको बताया था। पढ़ना तो ढेर सारी चीज़ें, इसकी भी चर्चा हमने आपके साथ की थी। अब देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है, तो इनका कॉन्सेप्ट केवल रिलेटिवली के साथ नहीं है, इनका जो कॉन्सेप्ट यूज होता है रिलेटिवली के साथ वही कॉन्सेप्ट यूज होता है कॉम्परेटिवली के साथ। रिलेटिवली हो या कॉम्परेटिवली हो, रिलेटिवली हो या कॉम्परेटिवली हो, कॉम्परेटिवली के बाद भी यदि कोई adjective आता है तो वो adjective यूज किया जाएगा पॉजिटिव डिग्री में। कौन सी डिग्री में, तो उसको भी हम लोग रखेंगे पॉजिटिव डिग्री में। अब ये क्या है भाई, इसको जरा हम लोग आइए ठीक से समझने का यहाँ पे प्रयास करें। देखिए इनका कॉन्सेप्ट क्या है। कोई भी रिलेटिवली हो, रिलेटिवली खुद ही कॉम्परेटिव है, रिलेटिवली कहाँ है, खुद ही कॉम्परेटिव में है, ठीक है। तो रिलेटिवली हो या कॉम्परेटिवली हो, ये खुद ही अपने आप में कॉम्परेटिव डिग्री में है, ठीक है। ये कंपैरिजन का सेंस एक्सप्रेस करता है, इसलिए इसके बाद जो भी adjective आता है उसको हम लोग रखते हैं पॉजिटिव डिग्री में। कौन से डिग्री में? पॉजिटिव डिग्री में रखते हैं। इस बात को ठीक से आप समझिए। फिर से दूसरे शब्दों में फिर से आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं। कहीं भी इस सेंटेंस में आपको रिलेटिवली या कॉम्परेटिवली दिखाई दे और उसके बाद कोई भी adjective आपको दिखाई दे तो उस adjective को आपको कौन से डिग्री में रखना है, हमेशा और हमेशा यूज़ करना है उसको पॉजिटिव डिग्री में। कौन से डिग्री में? पॉजिटिव डिग्री में, ठीक है। आइए इनका यूज़ करके हम लोग देखते हैं, कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं, देखते हैं किस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे सबसे पहले आइए यहीं पे हम लोग देख लें। यहाँ पे देखिए सबसे पहले लास्ट वाले क्वेश्चन से हम लोग चलें। यहाँ पे देखिए इस सेंटेंस में आपको यहाँ पे रिलेटिवली दिखाई दिया, बिल्कुल दिखाई दिया। रिलेटिवली के बाद ये देखिए लिस्ट, और पिछले क्लास में अर्थात adjective के सेकंड लेक्चर में हमने आपको जब लिटिल पढ़ाया था तब हमने आपको बताया था लिटिल का यूज दो तरीके से होता है, little a little the little, ये एक क्राइटेरिया, ठीक है, क्वांटिटी बताने के लिए। और दूसरा, दूसरा हमने बताया था इसका यूज डिग्री में भी होता है, तो लिटिल होता है पॉजिटिव डिग्री में, उसका कॉम्पैरेटिव होता है लेस और सुपरलेटिव होता है लिस्ट। और ये देखिए ये वही लिस्ट है, तो ये लिटिल का सुपरलेटिव आ गया। सुपरलेटिव चाहे किसी का भी हो, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हम लोगों ने अभी अभी पढ़ा है कि रिलेटिवली के बाद कौन सा डिग्री आता है, पॉजिटिव डिग्री। तो लिस्ट को हम किस में कन्वर्ट कर दें, लिस्ट को हम कन्वर्ट कर देंगे लिटिल में। लिस्ट को किस में कन्वर्ट कर देंगे, लिटिल में। बात समझ में आई। चलते हैं इसके ऊपर वाले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए ये रिलेटिवली है, रिलेटिवली के बाद ये लोअर, लो, लोअर, लोएस्ट, ये तो हम सब लोग जानते हैं ये बचपन से। तो लोअर को हम लोग किस में कन्वर्ट कर देंगे, लो में, ठीक है। चलते हैं ऊपर वाले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए रिलेटिवली है, रिलेटिवली के बाद स्मॉल है, स्मॉल है, स्मॉलर है, स्मॉलेस्ट, ठीक है। तो स्मॉल कौन से डिग्री में है, ये ऑलरेडी है पॉजिटिव डिग्री में, आना भी चाहिए। रिलेटिवली के बाद पॉजिटिव, ये ऑलरेडी है पॉजिटिव में, अर्थात इस क्वेश्चन में हमारा कोई एरर नहीं है। ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, नो एरर, ठीक है। चलिए अब यहाँ से थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम लोग, और यहाँ पे फिर कुछ क्वेश्चन हम लोगों को दिखाई देता है। यहाँ पे भी देखिए आप कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये देखिए रिलेटिवली इजियर की जगह इजी का यूज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें, अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए रिलेटिवली, रिलेटिवली के बाद क्या लिखा हुआ, मोर स्टेबल। स्टेबल के पहले ये जो मोर लगा है इसको क्या करें, सिंपली रिमूव कर देंगे, सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यदि इस नीचे वाले क्वेश्चन को आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आपका आंसर क्या बनेगा, आपका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, अब हम लोगों को एक नया कॉन्सेप्ट पढ़ना है, पॉसेसिव adjective प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म। ये क्या है, आइए इसको भी थोड़ा हम लोग ठीक से समझते चले। इसके लिए चलते हैं हम लोग फटाफट अपने बोर्ड की तरफ। देखिए, कोई भी पॉसेसिव adjective हो, क्या हो, कोई भी पॉसेसिव adjective हो, कैसे इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसको हम लोग यहाँ पे सीखने समझने का प्रयास करें। कोई भी पॉसेसिव adjective हो, इसके बाद यदि यहाँ पे कोई भी वर्ब आपको दिखाई दे तो सिंपली आप क्या करेंगे, इसको फोर्थ फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। फोर्थ फॉर्म बोले तो आईएनजी फॉर्म में आप इसको कन्वर्ट कर दीजिएगा, आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब क्वेश्चन कैसे कैसे रोटेट करके पूछता है, क्वेश्चन ये दिया रहेगा तो इसमें एरर पूछेगा, ये दिया रहेगा तो इसमें एरर पूछेगा, अर्थात दोनों ही तरफ से एरर आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चाहे सेंटेंस इंप्रूवमेंट का सेक्शन हो, चाहे फिलर का सेक्शन हो, चाहे क्लोज टेस्ट का सेक्शन हो या कॉमन एरर का सेक्शन हो, इन सभी जगहों पे ये आपकी मदद करता हुआ नजर आएगा। ये रूल इन सभी जगहों पे देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए इसको थोड़ा सा और डिटेल में हम लोग समझें। जैसे इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, I don't mind, I don't mind, I don't mind your, I don't mind your, your come late, your come late. देखिए अब इस सेंटेंस में देखिए ये योर क्या है भाई, तो ये है पॉसेसिव adjective. अब आप यदि पॉसेसिव adjective भूल गए हो तो हम आपको थोड़ा बहुत रिमाइंड करवाते चलिए। आप याद कीजिए प्रोनाउन के टेबल में हम लोगों ने पढ़ा था माई, फिर इसके बाद पढ़े थे your, our, his, her, its, याद कीजिए देम। और इसी तरीके से ये वन के साथ हम लोग एपोस्ट्रोफी एस लगा के पढ़ते हैं। यदि कोई नाउन गिवन हो, लाइक जैसे मान लीजिए किसी का नाम गिवन है तो इसमें एपोस्ट्रोफी एस लगा देते हैं। इस तरीके से हम लोग पॉसेसिव adjective का यूज करते हैं। ये सब के सब क्या है, पॉसेसिव adjective. ठीक है, तो ये पॉसेसिव adjective नहीं है, ये क्या है, ये राम क्या है, ये पॉसेसिव केस में चला गया। ठीक है, तो यदि वर्ब के फोर्थ फॉर्म के पहले, यदि वर्ब के फोर्थ फॉर्म के पहले, यदि वर्ब के फोर्थ फॉर्म के पहले कोई भी नाउन या प्रोनाउन दिखाई दे तो आपको उसको सिंपली कन्वर्ट कर देना है पॉसेसिव केस में। यदि प्रोनाउन हो तो उसको कन्वर्ट करेंगे पॉसेसिव adjective में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन में हम लोगों का आंसर क्या बनेगा, तो यहाँ पे इस कम के जगह हम लोगों को क्या लिखना होगा, कमिंग। ठीक है, एक और क्वेश्चन लेते हैं, everything, everything, everything depends, everything depends on, on On, on him coming late, on him coming late. यहाँ पे देखिए अब इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है भाई, तो ये देखिए ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म लगी हुई है यहाँ पे, ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगी हुई है और ये वर्ब की जो फोर्थ फॉर्म है इसके पहले ये देखिए कोई ना कोई प्रोनाउन है, ये प्रोनाउन है, ये प्रोनाउन का कौन सा केस है, ऑब्जेक्टिव केस है। इसको हमें किसमें कन्वर्ट करना होगा, पॉसेसिव adjective में। तो इसका पॉसेसिव adjective क्या होता है, हिज होता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस दो तरीके से इसमें एरर आपसे पूछा जाता है, तो इन दो तरीकों का आप ध्यान रखेंगे। और आइए अब हम लोग इसके साथ ही साथ यहाँ पे कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते चलें। यहाँ पे देखिए ये क्या है भाई, तो ये वर्ब की फोर्थ फॉर्म, ये वर्ब की कौन सी फॉर्म है, वर्ब की फोर्थ फॉर्म है। तो यहाँ पे ये जो मी लिखा हुआ है, मी को किसमें कन्वर्ट कर दे, माई में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यहाँ पे देखिए माई लिखा हुआ है, ये पॉसेसिव adjective है और इसके साथ ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। ये दोनों ही पार्ट करेक्ट है, दोनों पार्ट करेक्ट है, तो इससे आगे हमें कुछ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। इसका आंसर बनेगा no error. Next, we celebrate Seenu winning. अब ये देखिए ये सीनू क्या है, किसी का नाम है, ये ये नाउन है और ये विनिंग क्या है, ये है वर्ब की फोर्थ फॉर्म। कौन सी फॉर्म है ये, वर्ब की फोर्थ फॉर्म है। तो सीनू में क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे लगा देंगे अपोस्ट्रोफी एस, हमारा आंसर बन जाएगा सीनूज विनिंग। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, यहाँ से हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे। अगले क्वेश्चन में देखिए माई कन्वर्सिंग, ये माई कन्वर्सिंग ऑलरेडी करेक्ट है, लेकिन यदि आपके SSC में सेम क्वेश्चन पूछा जाए, ऐसा क्वेश्चन यदि पूछा जाता है तो अब देखिए दूसरा ऑप्शन भी आपको यहाँ पे अवेलेबल दिखाई पड़ता है, ये पॉसेसिव adjective है और ये क्या है, ये नाउन है। तो ऐसे सिचुएशन में जब ये भी करेक्ट है और दूसरा ऑप्शन भी आपका करेक्ट होता है तो SSC के एग्जाम में ऐसे सिचुएशन में सेंटेंस इंप्रूवमेंट के केस में हम लोग ऑप्शन को क्या करते हैं, एक दूसरे से इंटरचेंज कर देते हैं। ठीक है, ये आपका आंसर का मोड होता है, न कि यहाँ पे आप आंसर करेंगे नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, नो इम्प्रूवमेंट आप यहाँ पे नहीं कर सकते। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए तो यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या सीखना है, अब हम लोगों को यहाँ पे सीखना है ऐसे कुछ सुपरलेटिव होते हैं, ऐसे कुछ सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective होते हैं जिनके पहले किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। देखिए ये हम लोगों को क्यों अलग से पढ़ने की ज़रूरत होती है, हम सबों ने बचपन से जो पढ़ा है, सीखा है, उसके अकॉर्डिंग हमारा आपका एक माइंडसेट बना हुआ है। क्या माइंडसेट बना हुआ है भाई, तो हमारा आपका माइंडसेट बना हुआ है कि कोई भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective हो, कोई भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective हो, उसके पहले हम लोग यूज़ करेंगे आर्टिकल the का। ठीक है, एकदम ये माइंडसेट हमारा आपका बना हुआ है। तो इसके बारे में हमने आपको adjective के पार्ट टू में बताया था कि कुछ एक ऐसे सेक्शन होते हैं जहाँ पे सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective के रहने के बावजूद वहाँ पे हम लोग आर्टिकल the का प्रयोग नहीं करते। हम फिर से आपको एक बार रिमाइंड करवाते चले, हमने आपको पिछले क्लास में पार्ट टू में adjective के पार्ट टू में हमने आपको बताया था किसी भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective के पहले यदि कहीं भी कोई भी पॉसेसिव केस आ जाए, क्या आ जाए, कोई भी पॉसेसिव केस आ जाए, चाहे वो पॉसेसिव adjective हो या किसी नाउन में एपोस्ट्रोफी एस का यूज करके दिया हुआ हो, तो वैसे सिचुएशन में हम लोग सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective के साथ किसी भी सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective के साथ आर्टिकल the का प्रयोग नहीं करते।
जैसे यदि वहाँ पे बेस्ट दिया हुआ हो तो बेस्ट के पहले भी हम लोग आर्टिकल का यूज नहीं करेंगे, ठीक है, बात समझ में आई। और सिमिलरली उससे अलग अब यहाँ पे हम लोगों को थोड़ा सा पढ़ने की ज़रूरत है। ये कुछ ऐसे adjective होते हैं, ये कुछ ऐसे adjective होते हैं जो दिखने में तो पॉजिटिव डिग्री में लगते हैं। कहाँ पे? जो दिखने में पॉजिटिव डिग्री में महसूस होते हैं, दिखने में पॉजिटिव डिग्री लगते हैं, बट ये होते हैं सुपरलेटिव डिग्री में। किसमें? सुपरलेटिव डिग्री में होते हैं। और फिर इनके साथ आर्टिकल द का प्रयोग कभी भी नहीं होता, ठीक है, किसी भी कंडीशन में इनके साथ आर्टिकल द का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं। किंतु एक के सेंस में एक बताना हो, एक के अर्थ में इनका यूज करना हो, तो इनके पहले हम लोग यूज कर सकते हैं आर्टिकल ए या एन का, जो भी सूटेबल हो। अब ये adjective कौन-कौन से हैं, तो ये चार वर्ड हैं जो आपके एग्जाम में बार-बार फ्रिक्वेंटली दिखाई पड़ते हैं। कौन-कौन से हैं भाई? तो unique, unique, universal, matchless, matchless, perfect, perfect, absolute. अब इसमें देखिए ज़्यादातर जो आपको एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं वो एब्सोल्यूट दिखाई पड़ता है, यूनिक दिखाई पड़ता है, परफेक्ट दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे कॉमन वर्ड है जो बार-बार आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं। यूनिवर्सल भी आपको दिखाई पड़ता है, कभी-कभी रेयर केस में आपको मैचलेस दिखाई पड़ेगा। ये चार वर्ड बार-बार आपको दिखाई पड़ते रहते हैं, ठीक है। तो आइए इनको हम लोग सीखते चलें। जैसे सीता के बारे में हम लोग कहते हैं कि Sita was a unique lady of her age. जैसे अब इसका एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे आपको लिख के दिखा रहे हैं, Sita was the unique, unique lady of her age, of her age. Sita was the unique lady of her age. अब आप यहाँ पे जरा ध्यान से देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे देखिए ये आपको यूनिक दिखाई दिया, यूनिक के पहले देखिए क्या लगा हुआ है, आर्टिकल द लगा हुआ है। यूनिक के पहले क्या लगा हुआ है, आर्टिकल द लगा हुआ है। यहाँ पे आर्टिकल द का यूज हम लोग कभी भी नहीं कर सकते। अब सीता के बारे में बताना है कि सीता अपने जमाने की एक अद्वितीय महिला थी, एक अनोखी महिला थी, तो एक के सेंस में यूज कर रहे हैं, इसलिए इसके पहले हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं। क्या यूज कर सकते हैं, तो हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं आर्टिकल, हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं आर्टिकल ए का। किसका? आर्टिकल ए का यूज कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है, किसका यूज करेंगे? आर्टिकल ए का यूज करेंगे, न कि द का। द कैसा है? द रॉन्ग है। क्लियर, बात समझ में आ गई। चलिए अब इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखें, क्या कुछ क्वेश्चन है हमारे आपके पास।
हम लोगों के इस स्लाइड में क्या कुछ क्वेश्चन है इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड, यहाँ पे देखते हैं जरा सा। यहाँ देखिए कुछ क्वेश्चन हम लोगों को दिखाई दे रहा है। ये यूनिक, यूनिक के पहले क्या लगा हुआ है? मोस्ट, तो मोस्ट को क्या कर दें? रिमूव कर देंगे। इसके पहले क्या लगा हुआ है? द, द को भी रिमूव कर देंगे। इसके साथ हम लोग क्या यूज कर सकते हैं? आर्टिकल ए का यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए और कुछ देखें हम लोग अगले क्वेश्चन में देखते हैं। ये देखिए एक्सीलेंट, एक्सीलेंट भी उसी कैटेगरी का है। एक्सीलेंट के पहले देखिए एन लगा हुआ है तो ये पार्ट करेक्ट है, ठीक है। तो सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बना? आंसर बना नो एरर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग फटाफट और फटाफट कुछ और नई चीज़ों को सीखने का प्रयास करते हैं। ये देखिए रैदर देन, रैदर देन के साथ adjective का क्या रिलेशन है, इसकी चर्चा करें हम लोग। देखिए रैदर देन का कॉन्सेप्ट है कि यदि रैदर कहीं भी आपको दिखाई दे और उस सेंटेंस में आपको कोई भी adjective दिखाई पड़े, कोई भी adjective ऑफ क्वालिटी यदि आपको दिखाई पड़े, तो आप उसके साथ यूज करेंगे कॉम्परेटिव डिग्री। कौन सा डिग्री? कॉम्परेटिव डिग्री। इस बात को ठीक से याद रखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। रैदर के साथ हम लोग यूज करते हैं कॉम्परेटिव डिग्री ऑफ adjective. कौन सा? कॉम्परेटिव डिग्री ऑफ adjective, ठीक है। अब इसके अलावा प्रेफर में बहुत कंफ्यूजन है, तो प्रेफर को हम लोग थोड़ी देर बाद पढ़ते हैं यहीं पे। अब इनको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करें। ये देखिए फॉर्मर और लेटर, इसके बारे में हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। adjective के सेकंड लेक्चर में भी हम लोगों ने पढ़ा था। क्या पढ़ा था भाई? तो फॉर्मर का यूज करते हैं दो में से पहले वाले का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए, लेटर का यूज करते हैं दो में से बाद वाले का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए, और फॉर्मर हो या लेटर हो, इन दोनों में से कोई भी हो, दोनों के साथ हम लोग आर्टिकल द का यूज करते हैं, ऐसा हमने आपको बताया था, ठीक है। अब मोस्ट का मतलब, मतलब क्या होता है? तो मोस्ट का मीनिंग होता है ज़्यादातर। मोस्ट का मीनिंग क्या होता है? ज़्यादातर, ठीक है। इनफ के साथ भी बहुत कंफ्यूजन है। इनफ के साथ क्या कंफ्यूजन है, आइए इसको भी थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझते चले। देखिए इनफ का क्या कंफ्यूजन है। इनफ का यूज सेंटेंस में दो प्रकार से होता है। इनफ का यूज सेंटेंस में दो प्रकार से होता है, दोनों ही टाइप पे हम लोग यहाँ पे आइए चर्चा करते हैं। पहला कॉन्सेप्ट क्या है भाई? तो पहला कॉन्सेप्ट है कि इनफ का यूज सेंटेंस में adjective के रूप में किया जा सकता है। किस रूप में? adjective के रूप में किया जा सकता है, ठीक है। अब यदि इसका यूज adjective के रूप में किया जाए तो आप देखेंगे इस इनफ का यूज किया जाएगा नाउन के पहले। कहाँ पे? नाउन या प्रोनाउन के पहले। तो सेंटेंस में यदि इनफ का यूज किसी भी सेंटेंस में इनफ का यूज यदि adjective के फॉर्म में करना हो तो हम लोग इसको रखते हैं नाउन के पहले। किसके पहले? नाउन के पहले, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे इनफ का यूज एडवर्ब के फॉर्म में भी होता है। इनफ का यूज एडवर्ब के फॉर्म में भी होता है, adjective के साथ भी होता है। यदि adjective के साथ इनफ का यूज करना हो, किसके साथ? यदि इनफ का यूज किसी भी adjective के साथ आपको करना हो तो adjective के बाद रखा जाता है इनफ। कहाँ रखा जाता है? Adjective के बाद रखा जाता है। ठीक है, इस बात को ठीक से समझिए। अब adjective के बाद जब इनफ लिखा जाता है तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच अब adjective नहीं होता, ये अब यहाँ पे काम करता है एडवर्ब का। किसका काम करता है? तो ये यहाँ पे काम करता हुआ नजर आता है एडवर्ब का। किसका? एडवर्ब का। इस बात को आप ठीक से समझिए, मतलब मोटे तौर पे आप ये समझिए, आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, SSC exam में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनफ और adjective के संबंध में, वो ये पूछे जाते हैं कि इनफ को लिखा हुआ दिखाई पड़ेगा आपको adjective के पहले। यदि यहाँ पे, यदि फिर से आपको हम यहाँ पे समझाते चले, यदि यहाँ पे इनफ का यूज़ किया गया हो, यदि यहाँ पे इनफ का यूज़ किया गया हो अर्थात adjective के पहले यदि लिखा गया हो, तो ये क्या होगा? ये हमारा रॉन्ग आंसर होगा। इसको करेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो इस इनफ को उठा के हम लोग adjective के बाद प्लेस कर देंगे। कहाँ पे प्लेस करेंगे? Adjective के बाद इसको प्लेस कर देंगे। ठीक है, तो यही आंसर, यही सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा ग्रामेटिकली, ठीक है, और मीनिंगफुली। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए तो अब इसको भी हम लोग पढ़ेंगे, इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन भी हैं अपने पास, उसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे, देखेंगे। अब थोड़ा सा पढ़ते चले हम लोग इसका प्रेफर का। प्रेफर की कहानी क्या है भाई? तो प्रेफर के साथ आप सब लोग बचपन से जानते भी हैं, या आप सब में से मैक्सिमम लोग इसको जानते हैं कि प्रेफर के साथ हम लोग प्रेपोजिशन टू का यूज करते हैं। ठीक है, प्रेफर कॉम्परेटिव डिग्री में है, लेकिन प्रेफर के साथ हम लोग कभी भी then का यूज नहीं करते। प्रेफर के साथ then का यूज कभी भी नहीं होता, ऐसा हम सब लोगों ने जाना है, ऐसा हम सब लोग पहले से जानते आ रहे हैं। ठीक है, लेकिन सब कुछ होता है भाई, कहावत है कि इश्क और जंग में सब कुछ जायज है, इश्क और जंग में सब कुछ जायज है, यहाँ भी सब कुछ जायज है। कैसे जायज है, आइए हम आपको सिखाते चले। अब देखिए प्रेफर की कहानी क्या है। तो सबसे पहले प्रेफर की जो पहली पुरानी कहानी है उसको सबसे पहले हम यहाँ पे रिपीट करते चले। पहला कहानी था कि प्रेफर के साथ हम लोग यूज करते हैं प्रेपोजिशन टू का, ठीक है, करते हैं भाई। अब याद कीजिए adjective के पार्ट वन में हमने आपको बताया था comparison is made between two similar things. Pronoun में भी हम लोगों ने पढ़ा था comparison is made between two similar things, अर्थात तुलना दो समान चीजों में की जाती है। प्रोनाउन में हम लोगों ने पढ़ा था कि सब्जेक्टिव का तुलना करते हैं सब्जेक्टिव से, सब्जेक्टिव का सब्जेक्टिव से, याद कीजिए। और इसी प्रकार से ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव का ऑब्जेक्टिव से, पॉसेसिव का पॉसेसिव से, पॉसेसिव का पॉसेसिव से, पॉसेसिव का पॉसेसिव से, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ते हैं कि we four का वर्ब के फोर्थ फॉर्म का कंपैरिजन करते हैं वर्ब के फोर्थ फॉर्म से। फिर इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था ये जो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है जिसको हम लोग इन्फिनेटिव कहते हैं, इन्फिनेटिव का कंपैरिजन होता है इन्फिनेटिव से, इन्फिनेटिव का कंपैरिजन होता है इन्फिनेटिव से, ठीक है। ऐसा हम सबों ने पढ़ा था। अब इनके आगे आइए, यहाँ पे क्या कंफ्यूजन है, कैसे प्रेफर के साथ then का यूज हो सकता है, इन सबों पे हम लोग यहाँ पे चर्चा करते हैं। अब देखिए पहला कॉन्सेप्ट है, जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं, I prefer, prefer tea to coffee, ठीक है। अब यहाँ जरा आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम लोगों को क्या क्या देखने को मिल रहा है। सबसे पहले ये टी क्या है, नाउन है, कॉफ़ी क्या है, नाउन है, कॉफ़ी क्या है, नाउन है, ठीक है। अब देखिए प्रेफर के साथ यदि दो नाउन का कंपैरिजन हो, प्रेफर के बाद, जैसे हम जो आपको समझाना चाह रहे हैं वो ये, प्रेफर के बाद यदि कोई भी दो नाउन हो, कोई भी दो प्रोनाउन हो, इनको आपस में कंपेयर करना हो तो हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे टू का। किसका यूज करेंगे, टू का यूज करेंगे, ठीक है। अगला समझिए, प्रेफर है, प्रेफर है, प्रेफर के बाद यदि यहाँ पे वर्ब के फोर्थ फॉर्म का यूज करना हो, यहाँ पे वर्ब के फोर्थ फॉर्म का यूज करना हो, तो फिर से हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे टू का। किसका यूज करेंगे, टू का यूज कर लेंगे। जैसे I prefer reading to writing, I prefer reading to writing, न कि प्रेफर रीडिंग then writing, ऐसा यूज नहीं करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे अगला कंफ्यूजन, अगला कंफ्यूजन क्या है भाई, then का कंडीशन अब हम लोग समझ लें। देखिए ये जो प्रेफर है, ये जो प्रेफर है, ये जो प्रेफर है, प्रेफर के बाद यदि यहाँ पे टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज की जाए, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी इन्फिनेटिव का यूज किया जाए और इसके आगे फिर से यहाँ पे इन्फिनेटिव आए, इसके आगे यहाँ पे फिर से इन्फिनेटिव आए, तो यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे then का। किसका यूज करेंगे, then का यूज करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको काफ़ी सीरियस होकर सीखना है हम सबों को। तो आप सब लोग यहाँ पे काफ़ी सीरियस हो जाइए, इसको सीखने के लिए एकदम कंसंट्रेट कीजिए यहाँ पे खुद को। क्या कॉन्सेप्ट है भाई, तो ये देखिए प्रेफर हो, प्रेफर के बाद यदि यहाँ पे इन्फिनेटिव दिखाई दे, यहाँ भी इन्फिनेटिव दिखाई दे, तो यहाँ पे then correct होगा, यहाँ पे then correct होगा, ठीक है। अब यहाँ पे और क्या-क्या एरर पूछा जाता है, आइए हम ये भी आपको समझाते चलें। प्रेफर के बाद यदि ये सेक्शन आपको दिखाई दे तो ये तो करेक्ट होता है। प्रेफर के साथ ऐसे कंडीशन में हम लोग then का यूज करते हैं, ये भी करेक्ट है, लेकिन ऐसे कंडीशन में then के बाद यहाँ टू का यूज नहीं करते, यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं सिंपली केवल वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का। किसका यूज करते हैं, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का। अर्थात इसका करेक्ट सीक्वेंस क्या बना हमारा, तो करेक्ट सीक्वेंस बनता है कि ये प्रेफर हो, प्रेफर के बाद टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो, तो इसके साथ यहाँ पे then लगाएंगे और इसके बाद यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे।
किसका यूज करेंगे? तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। इसको हम लोग कहते हैं बेयर इन्फिनेटिव। क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं बेयर इन्फिनेटिव। बात समझ में आ रही है? तो इसका यूज हम लोग यहाँ पे करते हैं, ठीक है। चलिए अब इन सबों को सीखने के बाद, इन सभी के कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद हम लोग अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को आइए सॉल्व करना शुरू करें, सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आइए यहाँ पे हम लोग देखें कि यहाँ पे हम लोगों को क्या करने की ज़रूरत है। यहाँ पे देखिए प्रेफर दिखाई दिया, ये देखिए टू राइट दिखाई दिया, ये देखिए देन दिखाई दिया, तो ये करेक्ट है, ये करेक्ट है। यहाँ पे इस टू को हमें रिमूव करना होगा। अब आइए जरा ऑप्शन देखिए, ऑप्शन क्या क्या गिवन है। यहाँ देखिए राइडिंग है, ये वॉकिंग है, बीच में लगा हुआ है देन, तो ये गलत हो गया। ये राइड टू वॉक, ये दोनों में बेयर इन्फिनिटी लगा दिया, ये भी गलत है, ठीक है। अब क्या होगा भाई, ये राइडिंग टू वॉकिंग, ये वाला पार्ट ग्रामेटिकली करेक्ट हो गया। तो हमारा आंसर क्या बना? आंसर बना option number A. Next question में चलते हैं, I have seen much of the plays of. अब यहाँ पे मच का यूज नहीं होगा, यहाँ पे क्या यूज होगा? मच की जगह मोस्ट, मतलब most of the plays of Shakespeare. Shakespeare साहब के ज़्यादातर एक्ट को, ड्रामा को हमने पढ़ा है, ठीक है, देखा है। यहाँ पे नेक्स्ट कुछ और क्वेश्चन को देखें हम लोग। यहाँ पे देखिए प्रेफर के साथ क्या लगा हुआ है, प्रेफर के साथ ये क्या है, एप्पल क्या है, नाउन है, ये ऑरेंज क्या है, नाउन है। ये देखिए बीच में आ गया कॉम्पैरेटिव डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे मोर का यूज नहीं करेंगे हम लोग, हम लोग किसका यूज करेंगे, सिंपली केवल टू का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, टू का। तो इसमें आपको क्या करना था, आपको एरर का पार्ट बताना था। क्या करना है इसमें, आपको एरर का पार्ट बताना है। तो एरर का पार्ट क्या है, मोर देन वाला, यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नो इंप्रूवमेंट यहाँ पे ठीक नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे करेक्शन करने की ज़रूरत है। यहाँ पे नो एरर, ये नो इम्प्रूवमेंट नहीं है, ये है नो एरर, ठीक है। चलिए next, I like both tea and coffee but I prefer the dash. आप किसको प्रेफर करते हैं, बाद वाले को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो बाद वाले के लिए ये देखिए सिंगल टी वाले का यूज़ करते हैं, टाइम के रेफरेंस में ये गलत हो गया। लिस्ट मतलब लिटिल का सुपरलेटिव डिग्री, और ये लास्ट, ये भी नहीं होगा। अब आंसर क्या होगा, लेटर। क्यों लेटर होगा, क्योंकि चर्चा कितने की हो रही है, दो की। यदि चर्चा दो से ज़्यादा की होती तो हम ब्लाइंडली यूज़ कर लेते लास्ट का, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, बोर्ड को क्लीन करते हुए और कुछ और क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए हम लोगों को क्वेश्चन दिखाई दे रहा है इनफ पर बेस्ट, इनफ पर बेस्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। और ये देखिए रिच क्या है, तो ये है adjective. रिच क्या है, adjective है। इनफ क्या है, adjective के पहले लिखा हुआ है। तो हमने इनफ को या इनफ के कॉन्सेप्ट को पढ़ाते हुए, एक्सप्लेन करते हुए आपको क्या बताया, इनफ का यूज करते हैं adjective के बाद। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, रिच इनफ। क्या बनेगा, रिच इनफ। देखिए ऐसा कोई आंसर है क्या, रिच इनफ।
ये देखिए रिचर इनफ, रिच इनफ, कोई भी नहीं, सारे के सारे ऑप्शन कैसे लिखे हुए हैं, सारे के सारे ऑप्शन रॉन्ग यहाँ पे प्रिंटेड है। यहाँ पे रिच को हम लोग कर देंगे इनफ के बाद, सॉरी रिच इनफ, ये करेक्ट आंसर था, ये हमारा करेक्ट आंसर था। क्यों करेक्ट आंसर है? क्योंकि ये देखिए adjective है और adjective के बाद लिखते हैं इनफ को, ये यहाँ पे काम करता है एडवर्ब का, यही हमने आपको अभी अभी पढ़ाया था, ठीक है। चलिए तो इसका आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखें, dash of the candidates have completed their project work, क्या बनेगा, most, most of the candidates, ज़्यादातर कैंडिडेट ने अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया, ठीक है। Next, he took the blame dash blaming anyone else, तो यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे किसी और पे इल्ज़ाम लगाने के बदले उसने क्या किया, इल्ज़ाम को जो ब्लेम था उसको खुद ही के ऊपर ले लिया, तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा, रैदर देन, रैदर देन, ठीक है। कॉम्परेटिव डिग्री, रैदर देन का यूज कॉम्परेटिव डिग्री में, और देखिए ये सी और एनी वन एल्स, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, कुछ और क्वेश्चन को देखते हैं। Of swimming and football he much preferred, he much preferred the former, ठीक है। फॉर्मर के पहले देखिए द लगा हुआ है, ठीक है। ही मच प्रेफर्ड, तो प्रेफर्ड नहीं होगा, यहाँ पे टेंस की गलती है, he much prefers, he much prefers, तो आर ई डी की जगह हम क्या लगाएंगे, एस का यूज करेंगे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, Miss Reena would rather spend a quiet evening, would rather spend a quiet evening than attending, ये देखिए then के बाद अटेंडिंग, ठीक है। इस क्वेश्चन में भी कहीं कोई एरर नहीं है, इसका भी आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा no error. Next, he was very kind, अब देखिए काइंड इनफ, ये काइंड क्या है, adjective, और adjective के बाद इनफ, तो ये पार्ट भी करेक्ट है। इनफ काइंड नहीं लिखेंगे, काइंड इनफ, ये adjective हो गया, adjective के बाद क्या आता है, इनफ आता है, इनफ कहाँ आता है, adjective के बाद आता है। लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, आंसर बना हमारा नो एरर, ठीक है। नेक्स्ट अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब देखिए हम लोगों को पढ़ना है ऑल अदर, एनी अदर और no other, all other, any other और नो अदर, ठीक है। अब सीखिए इसका यूज हम लोग कब करते हैं, किस कंडीशन को एक्सप्लेन करने के लिए करते हैं। तो सबसे पहले कंडीशन हम लोग यहाँ पे सीखे कि यदि कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो, कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो और उस सेंटेंस में, उस सेंटेंस में आप ठीक से ध्यान दे के उसको नोटिस करने का प्रयास कीजिएगा, ध्यान से उस सेंटेंस को पढ़ने का प्रयास कीजिएगा, उस सेंटेंस में आपको क्या-क्या दिखाई देगा। सेंटेंस में किसी भी कॉम्परेटिव डिग्री का यूज किया गया हो, किसी भी कॉम्परेटिव डिग्री का यूज किया गया हो, या, या उस सेंटेंस में as plus positive degree of adjective, positive degree of adjective का यूज किया गया हो, पॉजिटिव डिग्री ऑफ adjective का यूज किया गया हो, इसके साथ फिर से एज लगा हुआ हो, तो ये भी होता है कॉम्परेटिव में। किसमें? ये भी होता है कॉम्परेटिव में। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको दिखाई पड़ सकता है, या तो यहाँ पे एज गिवन होगा या एज की जगह सो लिखा हुआ होगा, यदि सेंटेंस नेगेटिव होगा तो यहाँ पे आपको सो दिखाई पड़ सकता है, ठीक है। तो इन दोनों में से कोई भी आपको दिखाई पड़ सकता है। फिर से समझिए, यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी गिवन सेंटेंस में आपको as plus positive degree plus as दिखाई दे, so plus positive degree plus as दिखाई दे, या सिंपली कोई भी आपको कॉम्परेटिव डिग्री दिखाई दे, सिंपली कोई भी कॉम्परेटिव डिग्री आपको दिखाई दे, कोई भी कॉम्परेटिव डिग्री आपको दिखाई दे और उस सेंटेंस को पढ़ने पे उस सेंटेंस से सुपरलेटिव डिग्री का सेंस एक्सप्रेस हो। फिर से हम आपको समझाते चले, यदि सेंटेंस लिखा गया हो कॉम्परेटिव डिग्री में, सेंटेंस लिखा गया हो कॉम्परेटिव डिग्री में, बट वो सेंस एक्सप्रेस कर रहा हो सुपरलेटिव डिग्री का, वो सेंस एक्सप्रेस कर रहा हो सुपरलेटिव डिग्री का, किसका? सुपरलेटिव डिग्री का, तो उसको एक्सप्रेस करने के लिए, तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग ऑल, एनी या नो, इन तीनों में से कोई भी गिवन हो, ऑल, एनी या नो, इन तीनों में से कोई भी गिवन हो, उसके साथ हम लोग यूज करते हैं अदर का। किसका यूज करते हैं? अदर का यूज करते हैं। बात समझ में आ गई। चलिए इसका कुछ एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग इनको समझने का प्रयास करते हैं। देखिए इनका एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे, इससे थोड़ा सा और आसान एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझना शुरू करते हैं। पहले सेंटेंस को जरा आप ठीक से पढ़िए। Reema is smarter than anybody in her class. यहाँ पे देखिए ये स्मार्टर देन, ये क्या मिल रहा है हम लोगों को? ये मिल रहा है कॉम्परेटिव डिग्री। क्या मिला? तो यहाँ पे ये हम लोग को दिखाई दे रहा है कॉम्परेटिव डिग्री। क्या दिख रहा है? ये दिख रहा है, दिखाई दे रहा है हम लोगों को कॉम्परेटिव डिग्री। अब आप ध्यान दीजिए, ये यहाँ पे कॉम्परेटिव डिग्री दिखाई दे रहा है। सेंटेंस का मीनिंग जरा पढ़ के देखिए, समझने का प्रयास कीजिए। रीमा जो है smarter than anybody in her class, Reema अपने क्लास में और किसी भी व्यक्ति से ज़्यादा सुंदर है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा सोचिए क्लास में क्या एक ही व्यक्ति होगा, दो ही व्यक्ति होगा या मोर देन टू होंगे? दो से ज़्यादा लोग हैं। अब दो से ज़्यादा की चर्चा हो रही है, इसलिए यहाँ पे सेंस किसका एक्सप्रेस हो रहा है? सुपरलेटिव का। ठीक है, तो क्लास में किसी भी दूसरे बच्चे से ज़्यादा सुंदर है। ठीक है, किसी भी दूसरे स्टूडेंट से ज़्यादा सुंदर है, मतलब ये कि वो उस क्लास में सबसे ज़्यादा सुंदर है और क्लास में सबसे ज़्यादा सुंदर हो गए या हो गया तो इसका मतलब क्या है कि वो सुपरलेटिव डिग्री का सेंस एक्सप्रेस कर रहा है। अब देखिए हमने आपको जो बताया था वो बात same as it is use हो रहा है या नहीं। सेंटेंस किसमें लिखा हुआ है? कॉम्परेटिव डिग्री में, बट वो सेंस किसका एक्सप्रेस कर रहा है? सुपरलेटिव का। तो ऐसे सिचुएशन को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एनी बॉडी का यूज नहीं करते हैं। उस सेंटेंस में अब आपको एनी, ऑल या नो, इन तीनों में से कोई भी वर्ड दिखाई दे तो उसके साथ यूज करते हैं अदर। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, हम लोग यूज करेंगे एनी अदर। क्या यूज करेंगे? एनी अदर। यानी आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर बी बनेगा। ठीक है, we can do it better, ये देखिए बेटर देन सेंटेंस कहाँ चला गया? कॉम्परेटिव डिग्री। फिर यहाँ क्या दिखाई दे रहा है? एनी बॉडी। तो एनी बॉडी को हम लोग किसमें कन्वर्ट करेंगे? एनी अदर। किसमें? एनी अदर में।
ठीक है। Next, what anybody else, what anybody else would do in my place, ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा रॉन्ग है, इसको आप छोड़ दीजिए, इसमें ग्रामेटिकली एरर है, ठीक है, तो इसको हम लोग स्किप करते हैं। इसके पहले अब यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, ये क्या है भाई, इसको जरा ठीक से समझिए। The N Y C building at New York City, New York शहर में एक बिल्डिंग है जिसका नाम है एन वाई सी बिल्डिंग, ठीक है। एज हाई एज, ये देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, एज हाई एज मतलब ये क्या हो गया, ये कॉम्परेटिव डिग्री आ गया, ठीक है। एवरी अदर, अब देखिए उसमें वहां पे लगा हुआ every other building in the United States of America, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में ये जो एन वाई सी बिल्डिंग है ये पूरे अमेरिका में, पूरे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में किसी भी बिल्डिंग से ज़्यादा ऊंचा है। बात समझ में आई? मतलब ये कि ये पूरे अमेरिका का सबसे ज़्यादा ऊंचा बिल्डिंग है। तो देखिए लिखा गया है ये कॉम्परेटिव डिग्री का यूज करके, बट ये सेंस किसका एक्सप्रेस कर रहा है, ये सेंस एक्सप्रेस कर रहा है सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective का। किसका? सुपरलेटिव डिग्री ऑफ adjective का। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग ऑल, एनी या नो के साथ क्या यूज करते हैं, तो हम लोग यूज करते हैं अदर का। अब आप सेंटेंस में जरा देख लीजिए करना क्या था। हायर देन, यहाँ पे देखिए एनी अदर आपको दिखाई पड़ा और किसी में एनी अदर नहीं है, यहाँ पे एवरी अदर है होगा नहीं, एवरी अदर है होगा नहीं, एक ही ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या आंसर है? आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये देखिए ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, Birbal was the wisest of all other man. ये देखिए यहाँ पे ऑल अदर का यूज किया गया, ऑल ऑल अदर यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ऑल अदर लगा हुआ है, तो ऑल अदर के साथ हम लोग यहाँ पे कौन सा डिग्री यूज करेंगे, कॉम्परेटिव डिग्री। कॉम्परेटिव डिग्री लिखा कौन सा है, ये सुपरलेटिव, ये क्या हो गया, गलत हो गया। तो आंसर क्या बनेगा हमारा, आंसर बनेगा Birbal was wiser than, wiser than, ठीक है। और इसी तरीके से अब इस लास्ट वाले क्वेश्चन को आप खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं, या ऐसा कोई भी क्वेश्चन अब आपको कहीं भी दिखाई दे तो आप इसको खुद से सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए ये अगला कॉन्सेप्ट क्या है, अगला कॉन्सेप्ट है जिसमें हम लोग पढ़ते हैं हाउ, क्या पढ़ते हैं, how, what या सच, हाउ, what या सच, इन तीनों में से कोई भी लगाओ, इन तीनों में से कोई भी हो, इनके साथ आप देखेंगे कि सामान्य तौर पे ए एन का यूज किया जाता है। क्यों यूज किया जाता है, किस लिए यूज किया जाता है, इसी को हम लोग कहते हैं एक्सक्लेमेटरी adjective. इसी को क्या कहते हैं, एक्सक्लेमेटरी adjective. कोई बुक, कोई बुक वगैरह यदि आप पढ़ेंगे तो उस बुक में आपको ये लिखा हुआ दिखाई देगा, या कई फैकल्टी भी आपको पढ़ाते हैं एक्सक्लेमेटरी adjective. अब हम इस तरीके से टाइप वाइज बांट के आपको नहीं पढ़ाते हैं, हम सिर्फ उसी तरीके से आपको पढ़ाते हैं, वही बात बताते हैं जो आपके SSC exam में पूछा जाता है, ठीक है। अब जैसे प्रॉपर adjective होता है, कॉमन adjective होता है, मटेरियल adjective होता है, इस प्रकार के बहुत सारे adjective होते हैं, ठीक है, जिसकी चर्चा सेंटेंस में आपको दिखाई देती है, जिसका यूज आपको किसी भी सेंटेंस में दिखाई पड़ता है, अलग-अलग सेंटेंसेस में दिखाई पड़ता है, अलग-अलग जगहों पर दिखाई पड़ता है। वो किसी ग्रामर के बुक में नहीं पढ़ना है, फिर भी उसका यूज होता है ग्रामर के बुक में जो पढ़ना है, और उसमें से भी बहुत सारे ऐसे टाइप्स हैं जिसके बारे में आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता, तो हम उसको भी नहीं बताते हैं। ग्रामर के, ग्रामर के एग्जाम में या ग्रामर के सेक्शन में अपने SSC exam में विशेष रूप से आपके किसी टाइप के बारे में नहीं पूछा जाता, इसलिए वो टाइप भी हम आपको नहीं बताते कि इसके 10 टाइप होते हैं, 5 टाइप होते हैं या इतने टाइप होते हैं, ठीक है। हम लोग सिर्फ और सिर्फ उतने बातों की चर्चा करते हैं, उन सभी तथ्यों पे, उन सभी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट पर चर्चा करते हैं जिससे आपके SSC exam में क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं या पहले पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अब देखिए इसका यूज कैसे किया जाता है, इसको हम आपको नरेशन और वॉइस में भी एक बार पढ़ाएंगे। नरेशन में भी ये आपको पढ़ना है, ठीक है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस जब आप वहाँ पे पढ़ेंगे, उसको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना जब आप सीख रहे होंगे तो वहाँ पे आपको इसके बारे में पढ़ना है। क्या पढ़ना है भाई, आइए इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे समझते चलें। इसके साथ हम लोग ए एन का यूज यदि करते हैं तो किस कंडीशन में करते हैं, किस प्रकार के बात को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं। How, what या सच के साथ ए एन का यूज हम लोग करते हैं सरप्राइज के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए। किस प्रकार के सरप्राइज के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए मेरे हाथ में ये पेन है, ठीक है, इसमें देखिए कोई नीब नहीं है, ठीक है, जैसे इसमें कोई रिफिल भी नहीं है, फिर भी ये काम कर रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए हमने कभी इस तरीके का पेन नहीं देखा हो, तो यदि इस तरीके का चीज़ हम देखेंगे मुझे आश्चर्य होगा, तो आश्चर्य के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे what a beautiful girl, कितनी सुंदर लड़की, ठीक है। What a beautiful dress, कितना सुंदर dress. How a small flower, कितना छोटा फूल, बात समझ में आ रही है, वगैरह वगैरह। तो इस फॉर्मेट का यूज हम लोग सिर्फ और सिर्फ सरप्राइज के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, इनका कुछ क्वेश्चन आइए यहाँ पे देखने का प्रयास करें। Of Rama and Usha the latter, अब यहाँ पे देखिए सीक्वेंस बता दिया गया, सीक्वेंस बता दिया गया तो, अ, सिंगल टी का यूज़ नहीं करेंगे हम लोग, किसका यूज़ करेंगे, डबल टी का। डबल टी का यूज़ करेंगे तो आंसर क्या बनेगा, ये ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो सकता है, डबल टी यहाँ भी लिखा गया, मतलब सेंटेंस को थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। Of Rama and Usha the latter is the most responsible, the latter is the more responsible, the latter is the more responsible, मतलब ये रमा और उषा इन दो व्यक्तियों की जो चर्चा की गई है उसमें से बाद वाला, बाद वाला मतलब उषा, ठीक है, वो क्या है, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है या सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, जरा सोचिए। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनना चाहिए, आंसर बनना चाहिए the latter is the most responsible, ठीक है, वो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट यहाँ पे, आ, ऊपर वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने चले हम लोग। I have never solved equation before, इस प्रकार का इक्वेशन हमने पहले कभी सॉल्व ही नहीं किया। अब देखिए यहाँ पे उसको आश्चर्य हो रहा है, आश्चर्य हो रहा है तो क्या यूज करेंगे, how, what या सच के साथ ए एन। देखिए ये सो है, ये सच ए एन, ये एज कॉम्प्लिकेटेड। आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी।
आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले इस क्वेश्चन को देख ले, सी बिहेव्स इन सच, देखिए such a cordial manner that everyone admires her, वो वह इस प्रकार से प्रत्येक व्यक्ति के साथ व्यवहार करती है, बिहेव करती है कॉर्डियल मैनर में, मतलब फ्रेंडली मैनर में, कि सब लोग उसकी प्रशंसा करते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये उसका कॉर्डियल मैनर देख के उस इंसान को या जो भी इसकी चर्चा कर रहा है उसको क्या हो रहा है, आश्चर्य हो रहा है, सच अ कॉर्डियल मैनर, ठीक है, सच अ कॉर्डियल मैनर। तो इस सेंटेंस में कहीं कोई एरर नहीं था, इसका आंसर क्या बनेगा, नो इम्प्रूवमेंट। क्या बनेगा, नो इम्प्रूवमेंट। लेकिन यहाँ पे देखिए एक एरर है, यहाँ वाले सच अ वाले सेक्शन में, अर्थात इस वाले सेक्शन में तो कोई एरर नहीं है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक एरर डाल दिया गया। यहाँ पे एक एरर क्या डाल दिया गया, ये सुपरफ्लुअस है, सुपरफ्लुअस मतलब इस ए को यहाँ से हमें रिमूव करना होगा। तो आंसर बना ये वाला सेक्शन, मतलब हमारा आंसर क्या बनेगा, she behaves in a, option number D, option number D. इस ए को यदि यहाँ से रिमूव कर दिया जाए तो सेंटेंस हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन है जिसको आप खुद से भी बना सकते हैं, ठीक है। तो अब इन सारे क्वेश्चन को आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं। अब ये देखिए सो के साथ दैट का यूज़ कब किया जाता है, इसकी चर्चा हम आपके साथ करते चलें। सो के साथ दैट का यूज़ हम लोग करते हैं किसी भी चीज़ के रिजल्ट को एक्सप्रेस करने के लिए। जैसे हम लोगों ने हार्ड वर्क किया इसलिए हम लोग सफल हुए, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, ये काम के रिजल्ट को एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है। जैसे अभी रसिया और यूक्रेन का जो विवाद है, रसिया और यूक्रेन का जो विवाद है, उसके लिए भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं कि रसिया ने ऐसा किया या यूक्रेन ने ऐसा किया, इसलिए इसके बदले की भावना में इसके परिणाम स्वरूप रसिया ने ऐसा काम किया, या रसिया ने कुछ ऐसा स्टेप लिया उसके परिणाम स्वरूप यूक्रेन ने इस तरीके की एक्टिविटी की, ठीक है। तो किसी भी प्रकार के रिजल्ट को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं सो के साथ दैट। क्या यूज़ करते हैं, सो के साथ दैट। जैसे यहाँ पे देखिए, my mother is so poor, मेरी माँ इतनी गरीब है कि कि वो गरीबी के कारण कोई काम कर सकती है या नहीं कर सकती या कोई काम कर रही होगी, ठीक है। अब रिजल्ट देखिए, because she will not work that she can not buy food for us. ये देखिए सो के साथ ये सो लगा हुआ है, सॉरी ये देखिए ये क्या लगा हुआ है, सो लगा हुआ है। यहाँ पे क्या लगा हुआ है, ये सो लगा हुआ है। तो सो के साथ दैट चाहिए, एक ही सेंटेंस है जिसमें दैट का यूज किया गया। आंसर क्या बन गया, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी, आंसर बन गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए ये पोस्ट पॉजिटिव, ये देखिए हमने जब आपको adjective पार्ट वन में adjective जब हमने आपको पढ़ाना शुरू किया था तभी हमने आपको बताया था कि पोस्ट पॉजिटिव क्या होता है। किसी भी नाउन या प्रोनाउन के बाद यदि कोई adjective आए तो उसको हम लोग कहते हैं पोस्ट पॉजिटिव। क्या कहते हैं, उसको कहते हैं पोस्ट पॉजिटिव, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, is the lipstick natural और dash, is the lipstick natural और डैश, कैसा है भाई, तो नेचुरल होगा या आर्टिफिशियल होगा, तो आंसर क्या बन गया ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये था पोस्ट पॉजिटिव का सिर्फ और सिर्फ एक एग्जाम्पल। अब ये देखिए ये कुछ सेंस बेस्ड क्वेश्चन है जो आप खुद से बना सकते हैं।
अब आपको हम लेकर चलते हैं सीधा सुपरफ्लुअस सेक्शन में। ये सेंस बेस्ड कुछ क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन आपके सेंस बेस्ड हैं। तो अब हम लोग यहाँ से सीधा चलेंगे कहाँ पे, सुपरफ्लुअस। अब ये सुपरफ्लुअस क्या होता है भाई, अननेसेसरी। सुपरफ्लुअस क्या होता है, अननेसेसरी। सुपरफ्लुअस क्या होता है, अननेसेसरी होता है। अननेसेसरी चीज़ों को हम लोग रिमूव करते हैं। जैसे अभी सच ए वाला जो एक क्वेश्चन हम लोग बना रहे थे उसमें अ सच अ लिखा हुआ था, तो सच के पहले जो ए लिखा हुआ था उस ए को हम लोग रिमूव कर रहे थे। इन द सेम वे आइए यहाँ पे हम लोग देखना शुरू करते हैं। The short story should not exceed more than two hundred words, ठीक है। The short story should not exceed more than two hundred words. अब इस क्वेश्चन में जरा आप ध्यान से देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें दिखाई दे रही है। एक्सीड, एक्सीड का मतलब होता है मोर देन, ठीक है। जैसे आपको कोई ऐसे लेटर प्रेसिस लिखने के लिए कभी भी किसी एग्जाम में पूछा जाता है तो वहाँ पे आपका कंडीशन अप्लाइड होता है कि आपको इतने ही वर्ड में ये चीज़ें लिखनी है, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उस सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए या तो हम मोर देन का यूज़ करेंगे या तो हम एक्सीड का यूज़ करेंगे। तो ऐसा यदि आपको कभी कहीं भी दिया हुआ हो तो इसमें कोई ना कोई एक सुपरफ्लुअस है, सुपरफ्लुअस है तो ऐसे सेंस में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे मोर देन को हम लोग रिमूव कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट इसके ऊपर वाले पार्ट में चलते हैं। It is high time he stood on his own two legs. अब देखिए कोई भी खड़ा होगा तो अपने ही पैर पे खड़ा होगा, इसके पहले यहाँ ओन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये है सुपरफ्लुअस। ऊपर वाले क्वेश्चन में देखिए people are worried more because of the frequency of occurrence of the crime rather than, मतलब क्राइम जो था बार बार अकर हो रहा था, मतलब बार बार क्राइम की घटना रिपीट हो रही थी, ठीक है। तो उससे लोग ज़्यादा मतलब कि चिंतित थे, ज़्यादा परेशान थे, rather than the magnitude of each one. अब यहाँ पे देखिए the magnitude of each one की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपली हम लोग यहाँ पे ऑफ ईच वन को रिमूव कर दें तो सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा, केवल द मैग्नीट्यूड लिख दें तो भी सेंटेंस करेक्ट है। और ज़्यादा यदि लिखना चाहें तो हम द की जगह इट्स मैग्नीट्यूड लिख सकते हैं, वो भी कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार से इसको हम लोग कहते हैं सुपरफ्लुअस, अननेसेसरी। तो अननेसेसरी कहीं भी किसी भी adjective का या वर्ड का यूज़ किया गया हो तो उसको ग्रामर में एरर का पार्ट माना जाता है, ठीक है। उसको रिमूव करके हम लोग सेंटेंस को ग्रामेटिकली करेक्ट बना लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आज हम लोगों का adjective का ये थर्ड लेक्चर था और इस प्रकार से adjective के थर्ड लेक्चर के साथ हम लोग अपने adjective के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं, ओवर करते हैं। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कम से कम ऐसे बच्चों तक हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए जो किसी भी कारणवश आर्थिक रूप से अशक्त हो, कमज़ोर हो या शहरी क्षेत्रों में आके एजुकेशन लेने में असक्षम हो या कुछ एक, एक दो पेपर में वीक होने के कारण उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा, ठीक है। तो ऐसे बच्चों तक हमारे इस वीडियो सेशन को ज़रूर से पहुंचाएं, शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी के साथ आप सबों को नमस्कार, आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को यहीं पे विराम दिया जाए, कंक्लूड किया जाए, रोक दिया जाए, ठीक है। Thank you once again.